हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बना रही हूँ एक Unique recipe जिसका नाम है veg fish fry, जिसमें फ़िश का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं हुआ है। इसके जगह पे मैं ले रही हूँ कच्चे केले या प्लांटेन जिसको बोलते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं veg fish fry. आधा लीटर पानी में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा हल्दी और मैं ले रही हूँ दो कच्चे केले बड़े साइज़ के। इसको मैं स्किन निकालने के बाद हल्दी पानी में डाल दूँगी ताकि केले काले ना हो जाएँ। फिर इसको हमें थोड़ा तिरछा करके कट करना है, सर्कल में नहीं कट करना है ताकि पीसेस थोड़ा बड़े आए। और इसके बीचों बीच एक होल बनाना है ताकि ये फ़िश के कट पीस जैसा दिखे। फिर इसको हम हल्दी पानी में डाल देंगे। फिर पानी निकालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, आधा टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, दो टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, आधा टेबलस्पून बटर। इसको मेल्ट करके डाल रही हूँ, इससे केले ड्राई नहीं लगेंगे। दो टेबलस्पून मैदा, दो टेबलस्पून कॉर्नस्टार्च भी डाल रही हूँ इसमें। फिर डालेंगे दो टेबलस्पून तंदूरी मसाला पाउडर और आधा नींबू मैं इधर निचोड़ रही हूँ। नींबू के जगह पर आप दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको मैरिनेट होने के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। फिर एक कढ़ाई में मैं ले रही हूँ थोड़ा सा ऑयल और उसमें ये सारे हमारे वेज फ़िश को डाल रहे हैं, जो बिल्कुल फ़िश नहीं है, केले से बना है। इसको हमें अच्छे से फ्राई करना है। इसको थोड़ा ढक देना है, नहीं तो अंदर से कच्चे रह जाएँगे। और ये झटपट पाँच मिनट के अंदर तैयार हो जाता है। इसको आप राइस के साथ खा सकते हैं या ऐसे भी स्नैक्स के साथ खा सकते हैं। ये एक बहुत अच्छा टेस्टी साइड डिश है। इसको आप कभी भी बना सकते हैं और खा सकते हैं। अगर आपको ये recipe पसंद आया, प्लीज़ आप इसको लाइक कीजिए। और मैं आज इसको परोस रही हूँ राइस, सांभर और veg fish fry के साथ। आप भी इसको ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रहे हैं, please like, share and subscribe to my channel. Thank you for watching.